हेलो फ्रेंट्स आइम तनीशा कंग्राडे और वोचेंग तीजेगरी फ्रेंट्स आज हम लोग करेंगे इसमें हम सब चीज को ब्रीफ में डिसकस करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं और क्वेशन नुबर फिफ्टी वन विच फॉलेंग रिप्रेजेंट जीनोम और क्रोमोजम नंबर ऑफ और सीट ब्रैसी का नेपस सब स्पीशिस नेपस इस राइट आंसर इस ओप्शन नुबर बन डाट इस डबल डबल जी थर्टी एट क्वेशन नंबर फिफ्टी टू दा प्रोसेस ऑफ ब्रीडिंग फूट क्रॉट क्रॉप दा रिच इन बायो अवेलेबल माइक्रो नूट्रेंट इस राइट आंसर इस बायो फॉर्टिफ इस पर्टिकुलर क्रॉप की नूट्रेंट अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है तो इसको हम कहते हैं बायो फॉर्टिफिकेशन मतलब हमने आर्टिफिशली नूट्रेंट के अवेलेबिलेटी को बढ़ा दिया क्वेशन नंबर 53 डाइबेक डिसीज इस कॉस्ट बाइबेक ड हैं जार्टिक हैं अभीक जा त उट टी असम्रों ऑल्टिंग को बछिस स्ट अवेलेबिलेब домой ऑल्लyn ऑ tammy फॉर्ट हैं इवेलेबिलें ऑनिवेलेबिलेब़ेबील्यू पल्टिंग्सिण लॉ्राइब टी नॉर्टिश् सेटote of DNA is T A G G C T A A what are the corresponding sequence base in mRNA मतलब आप RNA पूछ रहेंगे अपना DNA का सिक्वेंस दे दिया अब पूछ रहें कि इसका RNA का सिक्वेंस क्या होगा तो हम जानते हैं कि RNA में क्या होता है थाइमीन की जगह लगेगा एडेनीन और एडेनीन की जगह आरेने में कभी थाइमीन नी होता है य यह देखते हैं कहा है तो इस राइट ऑप्शन इस A option number third question no 57 the seed replacement rate of hybrid seed then the seed replacement rate of hybrid seed is 100% question number 58 peach leaf curl is caused by peach leaf curl is caused by fungus ठीक है कौन सी fungus होती है tapherina deformance की वज़े से peach leaf curl disease होती है question number 59 which of the following is an example of hesperidium then apple is an example of poem ठीक है orange is an example of hesperidium poem granate is an example of ballusta question number 60 XYZ system for hybrid production was proposed for XYZ system is mainly for the hybrid production in wheat XYZ system Driscoll Lane 1972 में दिया था it was proposed by Driscoll in 1972 question number 61 sheath throat disease in paddy is caused by then sheath throat disease in paddy is caused by serocladium or iz question number 62 a set of germplast accession derived from base collection to represent the genetic diversity in the whole collection is its right answer is option number 4 that is core collection question number 63 which of the following belongs to imperfect fungi we call the imperfect fungi okay now this is imperfect imperfect why we call it imperfect why we call it imperfect because we get the reproduction of this sexual reproduction sexual reproduction we call it imperfect fungi and we call it Dutero mycota भी कहते हैं अब पूछेए कि कौन सा इसमें से इंपर्फेक्टा फंगाई है तो इस राइट आंसर इस राइट जॉक्टोनिया जब मॉल्लेक्लर नाइट्रोजन अमोनिया में कनवर्ट होता है तो उसे कहते हैं इस फेसियलिया फेज़िया अ किरेक्ट्रिस्टिक अ पूसे फेसिलिया क्या होता है जो एर्गोट होती है एर्गोट की कॉनेडियल स्टेज को हमने क्या काया है एर्गोट की जो कॉनेडियल स्टेज होती है उसको हम कहते हैं इस फेसिलिया एरगोट मतला क्लेविशेप्स पर प्यूरा तो स्वेसीलिया फेस is the characteristics of एरगोट which is also known as क्लेविशेप्स पर प्यूरा इस राइट आंसर इस option number third question number 66 कैस्टर ओईल falls under which of the following category of fixed oils यहां आपके पास चार ओप्शन है drying oil, semi drying, non drying fat इसका answer है non drying oil अब non drying oil का क्या मतलब होता है ऐसे oil, जब यह air में expose किये जाते हैं तब क्या होते हैं, यह hard नहीं होते हैं तो उसको अपन बोलते हैं non drying oil whereas drawing oil में क्या होता है जब इसको अपन air में expose करेंगे तो वो क्या हो जाते हैं, hard हो जाते हैं semi drying oil, ऐसे oil हो जो रांढ हquar टें टो नौन द्रहेंंग ऑस तरी Alf। टहम् होता है, ऐसे जो यह Ale एक्सपोस करने के बाद वेद रहेंग नहीं होता है। सबर्कोल दिफंदेश इसका एक्षाब्स केस्टर ओ किस्टरोल और ड्राइंग उइल-ड्रेल का एक्षाम्पल होता है। ड्राइंग कोईल का एक्जामपल है वेलनट ओल एड लिंसेड ओल क्वेश्चिन नमबर शिक्स्टी सेवन विच इस तोटल नमबर ऑफ अंथर्स फाउंड इन राइस फ्लोरेट नॉर्मली क्या होता है नॉर्मली थ्री अंथर्स मिलते हैं पर राइस जो एक exception कैसे इसमें शिक्स नमबर ऑफ अंथर्स मिलते हैं क्वेश्चिन नमबर शिक्स्टी एट तेंपरेच्चर, प्रेश्र अंद तांग कॉम्बिनेशन उसुली इंप्लोड इन आटो क्लेविश्ट इस 121 degree Celsius 15 LBS 15-20 मिनेट्स आर यूज्वली इंप्लोड इन ओटो क्लेविश्ट नमबर शिक्स्टी नाइग यूस ओफ लाइट ट्रैप फॉर दो मेनेजमेंट ऑफ पैस्ट इस एन एक्जाम्पल ओफ देखे लाइट ट्रैप हमेशा मेकैनिकल कंट्रोल में होता है देखे क्या होता है जो लाइट ट्रैप होता है जो इंसेक्ट लाइट की तरफ अट्रैक्ट होते हैं ठीक है उसको पहले हम लाइट की तरफ अट्रैक्ट करते हैं इंसेक्ट को फिर मापे ट्रैप्स बनाएकि हम क्या करते हैं इंसेक्ट को डिस्ट्रॉय करते हैं वह सकते किल करते हैं तो इस तरह हम जो लाइट अट्राक्टिव इंसेक्टे उनको क्या करते हैं मैंनेज करते हैं या कंट्रोल करते हैं question number 70 red leaf of cotton is caused due to red leaf of cotton एक physiological disease है जो nitrogen की deficiency की वज़े से होती है question number 71 which of the following is a polysacrides देखे हमने carbohydrates को किते पार्ट में बाटा है हमने carbohydrates को चार पार्ट में बाटा है monosacrides, disacrides, oligosacrides and polysacrides monosacrides की example है glucose, fructose and galactose, disacrides की example आते हैं sucrose, lactose and maltose oligosacrides की example है refinos and stekairos, polysacrides की example है starch, glycogen and cellulose आप यहाँ क्या पूछ रहे हैं, इसा पीच अब पॉलिसacrides, देखे सुक्रोस क्या हुआ, सुक्रोस, disacrides, maltose, disacrides, starch starch क्या है, polysacrides, ठीक है, तो इसका answer क्या होगा, starch और lactose भी क्या होता है, lactose भी disacrides, तो सुक्रोस, maltose, lactose is disacrides, whereas starch is polysacrides question number 72, which of the following is not a free living nitrogen fixation फिर से अपन एक chart देखते हैं, देखे, bacteria को हमने दो पार्ट में divide करा है कौन-कौन से दो पार्ट है इसके, एक होता है free living, दूसरे होते हैं symbiotic फिर free living को अपनने दो पार्ट में divide करा है, एक होते हैं aerobic, एक होते हैं anaerobic अब aerobic में कौन-कौन से आते हैं, aerobic में आते हैं azetovector, उसके बाद badgernik और तीसरा आता है sinobacter, anaerobic में आते हैं plostridium, pulper sulfur bacteria और pulper non-sulphur bacteria और वहीं पर symbiotic में आते हैं rhizobium जो leguminous के साथ अपना symbiotic association आता है, दूसरा आता है frankia जो elden trees के साथ symbiotic association दिखाता है, अब यहाँ पर पूछ रहें which of the problem is not free living, मतलब symbiotic की बात कर रहें, हमने देखा जो rhizobium bacteria है वो leguminous plant के साथ अपना symbiotic association बताता है, तो right answer is rhizobium, clostridium free living anaerobic bacteria हुआ और azetobacter free living aerobic bacteria है, question number 73, use of juvenile hormones and sex attractants comes under, देखिए यह जो juvenile hormones से और जो sex attractant से यह क्या होते हैं, यह third generation insecticide है, third generation insecticide का मतलब होता है, कि जो hormones रहते हैं, insect के hormones होते हैं, यह बहुत ज़्यादा specific होते हैं, particular insect के लिए, तो इसलिए उनको पन्ने third generation hormone, third generation insecticide से कहा है, question number 74, in India, domestic quarantine is in force of for which of the following banana disease, banana disease, bunquito disease जो वाइरस की वज़े से cause होती है, और इसका जो transmit होती है, वा एफिट की वज़े से होती है, question number 75, actinomycetes have a characteristics of both, bacteria और fungus के बीच में जो link होती है, वो कौन सी होती है, actinomycetes, मतलब इसमें bacteria जैसे characteristics भी and some of the fungus जैसे characteristics भी आपने को इसमें देखने को मिलते हैं, question number 76, the tag color of breeder seed is, देखे, white color किसका होता है, white color होता है foundation seed का, blue color होता है, certified seeds का, और golden yellow color होता है, breeder seed का, तो tag color of breeder seed is golden yellow color, question number 77, the viable gametes produced by translocation, heterozygote is in, देखे, translocation का मतलब क्या होता है, देखे, पने क्या होता है, तो यह क्या होगा, 5, 6, 3, 4, 1, 2, 7, 8, अब यह देखे लिया पने क्या होता है, जाएटर होता होता है क्या होता है, तो यह बाइबल gametes produced by a translocation heterozygote is in, it is produced in alternate, ठेके, question number 78 what is the source of D genome of wheat and its right answer is agelopes tau c is the source of D genome of wheat question number 79 the germinated mustard seed converts its lipid into sugar by its right answer is glyoxalate cycle glyoxalate cycle और TCA cycle में main difference क्या होता है क्या होता है जब isocitrate mellet में conversion होता है तो यह जो TCA cycle में जब प्रोसेस होती है तो यह कैसी होती है aerobic होती है वहीं पर जब glyoxalate cycle होती है तो वहाँ पर यह process कैसी होती है anaerobic इन दोनों में main difference ही होता है कि glyoxalate cycle में isocitrate mellet anaerobic condition में बनता है और TCA cycle में aerobic condition में बनता है question number 8 which analyzing the structure vitamin variation in DNA the B form of DNA consists of how many pairs for helical done देखे सबसे पहले तो तीन टाइब के होते हैं A तीन टाइब के डियोन आते हैं A, B, Z A और B right-handed होता है और Z जो होता है वो left-handed DNA होता है ठीक है अब हाँ पूछ रहे हैं helical turns तो किते helical turns होते हैं एक helical turn में 10.5 base pairs होते हैं इनका diameter होता है 20 angstrom और 2 base के बीच का distance होता है 3.4 angstrom तो यह पूछ रहे हैं how many base pairs per helical turn तो हम देखा एक helical turn में 10.5 base pairs present होते हैं question number 81 ICR National Bureau of Agriculturally Important Microorganism is located at Mao question number 82 which of the following is not a gram positive means gram negative bacteria and gram negative bacteria is Xenthomonas question number 83 minimum population size required for choric combination of all F1 gametes at random is its right option is 3N question number 84 scientific name of maize used to make popcorn अब यहाप अपने को चार ओप्शन दिये तो Zia में इंडियूरेटा होता है flint कौन ठीक है Zia में सेकेरेटा होता है sweet कौन Zia में अमाईलेशिया होता है floor कौन और Zia में इवेरेटा होता है popcorn इस आंसर इस पॉपकॉर्ण जिया में सेकेरेटा होता है उसकी चारो तरफ क्या होती है वह नाइट्रोजन के साथ बाइंड होता है और नाइट्रोजन के साथ क्या लगी रहती है रिंग लगी रहती है ठीक है और इसको अपन पूरे को क्या बोलते है पॉर्फाइरिन रिंग ठीक है उसके बाद यह यह तो हैड हो गया और फिर नीचे टेल होता है question number 87 assuming harday winberg equilibrium harday winberg equilibrium क्या है p square plus 2p q plus q square is equals to 1 frequency of the two allele at the being studied are 0.6 and 0.4 मतलब two alleles बोल रहे है मतलब p हुई 0.6 तो q हुआ 0.4 अब उचाई जीनो टापिक फ्रिक्वेंसी अफ हिट्रोजाइगाट विल बी मतलब हिट्रोजाइगर मतलब वो 2p q पूछ रहे है 2p q तो इट्स राइट आंसर इस 0.22 into 0.6 into 0.4 तो इसका आंसर आएगा 0.48 question number 88 ओका जाकी फ्रेग्मेंट इस रिलेटेट तो देखते हैं हम जब जानते हैं कि जब dna रैप्लिकेशन होता है तो वह 5' से 3' की डारेक्शन होता है तो एक तरफ तो continue फ्रेग्मेंट बनते हो दूसरी तरफ discontinuous बनते हैं और कंटीनियस फ्रेगमेंट को हम क्या कहते हैं ओकाजाग की फ्रेगमें यह किसे रिलेटिए डियने के सिंथेस से लिए क्केस्टिन नमबार 89 शक्तिनी तरब अरब और अज्या चब्साइप नियुक्त नियुक्तिन भीसिунд में फ्लेखिय मिलें के जरिक एगवा को शिंख बाल से मैं घूंद नहीं से 90 second stage of Paxenia Graminis Treatise I produces it produces second stage of Paxenia Graminis Treatise I produces tell you to spores question number 91 which of the following plant disease are caused by deuteromycetes हमने देखा deuteromycetes को हम इंपर्फेक्टी फंगाई बोलते है और इसको इसलिए बोलते है क्योंकि यह सेक्शल रिप्रदक्शन होता है अब यह कौन सी plant disease करता है तो इसका अंसर है विल्ट question number 892 the multiple replicates of same chromosome holding together in a parallel fashion is कौन इसका अंसर राता है polytiny polytiny chromosome is found by बोल सकते हैं इसको किसने जिया था बाल भी आने इने सबसे पहले देखा था काय में देखा था जो salivary gland होते हैं इसमें देखा था इसको salivary chromosome भी कहा जाता है इसको actually salivary gland chromosome कहा जाता है इस chromosome में क्या होता है लार्ज जो रहते हैं जो डीन फेकर हुआ है उसमें बहुत जो लिएने होल्ट रहता है तो कहते हैं पॉलिटीन क्रूमोसोम question number 93 which while explaining cells in ribosome the suffix S in ribosome हम जानते हैं कि जो हम बोलते हैं 60S ribosome है 40S ribosome है अब यह पर S कहा है तो S is sedimentation coefficient question number 94 which of the following is a polyphagus then termite is a polyphagus pest question number 95 entry of following tube through mycopylle मीजोगेमी का मतलब जब integument से entry होती है तो उसको मीजोगेमी पोरोगेमी मतलब माइक्रोपाइल से होती है तो पोरोगेमी एक और होता है चलाजोगेमी जब चलाजल से एंटी होती है तो चलाजोगेमी तो इसका राइट आंसर आएगा पोरोगेमी question number 96 in germination test what is the minimum number of replication as per ISTA ISTA is International Seed Testing Association जो 1924 में बना था इसका राइट आंसर है option number 4 that is 4 question number 97 which of the following is a single stranded DNA plant virus it's right answer is banana bucket of virus question number 98 gray mold of chickpea is caused by botrytis cyanera question number 99 which of the following comes under nutritious cereals the nutritious cereals के होता है millets is a nutritious cereals question number 100 which of the following is a surface fiber जब seed leaves और fruit की surface से कोई fiber आ रहा है तो से कहते सर्फेस फाइबर जब टाइकोटिन लिडन स्टेम में अगर उसमें कोई fiber आ रहा है तो उसे कहते बास्ट फाइबर और सॉफ्ट फाइबर इसका एक्जामपल एक्जामपल होता है तो आज हमने आइसे जारे प्लांट साइंस 2019 के 19 में हमने question number 100 तक हमने questions को discuss किया इससे पहले हमने question number 50 तक हमने questions paper को discuss किया था जिसके लिंक आपको हमारे description में मिलेगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक किजी शेर किजें सब्स्राइब किजे थांक यू साथ मैं आप मुझे Instagram पर भी follow कर सकते हैं जिसके link आपको हमारे description में मिलेगी अगेन थांक यू थांक यू सो मच